सिम्लीपाल नेशनल पाक और रीसा राज्य के म्लूर्भंज क्षेत्र में अवस्थित एक सुन्दर नेशनल पाक है सिम्लीपाल नाम रेश्मी कपास के पेर जिसे स्थानिय भाषा में सिमुल कहा जाता है सिर्व्यूत पन हुआ हैं सिम्लीपाल का क्षेत्र घंय जंगलों, घास के मैदानों, मनोरम झहर्णों اور नदियों से समर्धह है गने जंगलों से निकलने वाली थंडी हवा, पक्षियों की चाहत की आवाज, पहाडियों से गिर्ती सफेद जर्नों और घास के मैदान में टहलते वन्यजिवों आपको मोहित कर देंगे सिमलीपाल नेशनल पार्क नवंबर से मध्य जून तक पर्यटकों के लिए खुला रहता है सिमलीपाल के हरे भरे वातावरन को वन्ट शिविर के लिए भी उत्तम माना जाता है सिमलीपाल को हाथी रिजर्ग के रूप में भी जाना जाता है यहां के स्थानिय संथाल आदिवासी बस्तिया वनस्पतियों में निर्भर है सिमलीपाल नेशनल पार्क 2750 वर्द किलोमिटर क्षेत्र में फैला हुआ है पूरा सिमलीपाल क्षेत्र लहरदार है जो 600 मीटर से 1500 मीटर तक में फैला हुआ है सिम्ली पाल की उची पहाड़ी या नेशनल पाप की सबसे उची चोटी मेगा सानी को गेरती है गर्मियों के मौसम में यहां के पारा 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है और सर्दियों के मौसम में यहां के तापमान 14 डिग्री सेल्सियस में गेर जाती है इस ख्षेत्र में औसत बारिश होती है मूल रूप से मुरूर भंज के शासकों के लिए शिकार का मैदान होने के कारण सिम्लीपाल को वर्ष 1956 में टाइगर रिजर्ब और मई 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर का अनिवारिया हिस्सा नामित किया गया यह वही रिजर्ब है जहां मगर क्रोकोडाइल स्कीन शुरू किया गया था और इसके परिनामस्वरू उसी वर्षोडेसा सरकार ने 2200 वर्ब किलोमेटर ख्षेत्र को कवा करके सिम्लीपाल वाइल्ड लाइफ सेंक्च्वरी घूशित किया बाद में 845.70 वर्ब किलोमेटर ख्षेत्र को सिम्लीपाल के साथ जोड़ा गया और 1994 में इसे बाउस्पियर रिजर्ब घूशित किया गया सिम्लीपाल नेशनल पाक को 2009 माई में युनेसको ने इस नेशनल पाक को बाउस्पियर ब्रिजर्ब की अपनी सूची में शामिल कर लिया लेकिन दुर्भाग्यवश यह भारत के 15 बाउस्पियर ब्रिजर्ब में से एक होने के बावजूद भी अभी तक पूर्ण नेशनल पाक के रूप में घूशित नहीं किया जा सका है इसका मुख्य कारण यह है कि इसके अंदर बसे हुए 61 गावों में रहने वाले लगभग 10,000 आबादी जो सिम्लीपाल के विकास में मानविया हस्तक शेप लाती है आज सिम्लीपाल नेशनल पाक 2750 वर्ग किलोमिटर क्षेत्र पर फैला हुआ है पुचित सन्रक्षन और बहतर आवास के कारण सिम्लीपाल नेशनल पाक वन्यजीवों के लिए सबसे सुरक्षित स्थान है इस नेशनल पाक में पाए जाने वाले वन्यजीव इस प्रकार है सिम्लीपाल नेशनल पाक में लगभग 230 प्रजातियों से अधिक पक्षियों की प्रजाती पाई जाती है जैसे की ग्रे हॉन्बिल, इंडियन पाइड हॉन्बिल, मालाबार पाइड हॉन्बिल, इंडियन फ्रोगन, ब्रेज जंगल पाउ, हिल मेना, मोर, अलेक्संब्रन पैरकेट, थ्रस्टर सर्पेंट एगल सिम्लीपाल नेशनल पाक में पाए जाने वाले वन्सपतियां सिम्लीपाल नेशनल पाक में 102 से अधिक प्रकार की पौधों के साथ साथ 1076 से अधिक प्रजातियों के विभिन प्रकार के पेर पौधे और जड़ी बूटियां पाई जाती है उष्णकटि बंधियन नाम चोड़ी पत्ती वाले जंगल और उष्णकटि बंधियन नाम पर्णपाती बनके साथ 7 शुष्क पर्णपाती पहाडी वन और उच्छस्तर के साल वन है बड़े बड़े घास के मैदान सवाना शाकाहारियों लिए चरागाह और मांसाहारियों के लिए छिपने की जगया बनाती है यह स्थानिय आदिवासी लोगों के लिए कमाई का एक स्रोत हैं इस National Park से आदिवासी लोग औशधिय गुनों वाले जड़ी भूटी और सुगंधित पौधे संकलन करते हैं सिमली पाल National Park के आसपास के आकर्शक परियत अकस्थल जोरंडा फॉल्स जोरंडा फॉल्स सिमली पाल National Park क्षेत्र में सबसे आकर्शक परियत के अस्थल है जोरंडा पॉल्स सिम्ली पाल नेशनल पार्ग के मुख्यक शेत्रम इस्थित है इसके चारों और घने जंगल है यह प्रकृती के मनोरम ग्रिश्य को निहारने का आकर शक्स थल और परियतकों के लिए एक बेहधी खास पिकनिक स्पॉट है 150 मीटर की उचाई से गिरती हुई ज़र्णों के नीचे स्नान करना आपके लिए बेहधी अनोखा अनुभब होगा बर्ही पानी पॉल्स सिम्ली पाल नेशनल पार्ग क्षेत्रमें जो सबसे शांदार ज़र्णा में से एक है सिम्ली पाल के शांदार जंगल की प्रिष्ट भूमी में स्थित इस ज़र्णा के नीचे स्नान करने के लिए पर्यटक लालायत होते हैं बर्ही पानी जर्ना एक अद्बुत जगह है अस्थ यस्थ शहरी जीवन में यहां की सुन्दर्ता के साथ ताजगी लाना एक अलगी अनुभब होता है ट्रैकिंग सिम्लीपाल नेशनल पार्क में न केवर दर्शन यस्थल वन्य जीवों अवलोकन बलकी इसके अलावा और भी बहुत कुछ है जो पर्यटकों को भर्पूर मनुरंजन करते हैं सिम्लीपाल टाइगर रिजर्व के कठिन घने जंगल इलाके में ट्रैकिंग करना एक अलगी अनुभब देता है इस लहरदार पहाडी इलाकों से घिरा हुआ स्थान में साहसी पर्यटकों के लिए लंबी पैदल यात्रा और कठिन ट्रैकिंग एक आकर्शन है कैंपिंग सर्विसे जिस्क शेत्र में ब्रेकिंग करने वाले पर्यटकों के लिए आवश्यक व्यवस्था करते हैं और ट्रैकिंग को और भी रोचक बनाने के लिए अनुभवी गाई ट्रैकर्स को तथ्यात्मक जानकारी और ट्रैकिंग के दौरान आने वाले खत्रों के पुलियाना सिम्लीपाल क्षेत्र से 18 किलोमेचर की दूरी पर स्थेत यह क्षेत्र पर्यटकों के लिए महत्वपूर्ण है। यहां के पूर्व एतिहासिक युग और रहन सहन के बारे में जानने के लिए दूर दूर से आगंतुका आते हैं। तो रातात्विक में रुची रखने वाले लोगों के लिए यह क्षेत्र बेहद खास है। हरिपूर 1420 में महराजा हरेहर भांज द्वारा स्थापित यह सिम्लीपाल क्षेत्र के आसपास घूमने के लिए एक प्रसिद स्थान है। हरिपूर क्षेत्र को मयूर भंज राज्य की राजधानी माना जाता था। रसिकराया मंदिर इस क्षेत्र की सुन्दरता और भी बढ़ाती है। इसके अलावा आयतकार आकार के राधा मोहन मंदिर और जगनात मंदिर में गोडिया शेली की वास्तोकला के स्थान को और भी विशेश बनाता है। सिम्लीपाल नेशनल पाक सफारी में जाने के लिए जंगल प्राधेकरन द्वाराचार जी पुपलब्ध है। पाक खुलने का समय एक अक्टूबर से 15 जून तक है। सिम्लीपाल नेशनल पाक कैसे पहुँचे। हवाई मार्ग से सिम्लीपाल के लिए सबसे निकटतम हवाई अड़ा भुवनेश्वर 270 किलोमेटर के दुरी पर स्थित हैं। और कोलकाता 240 किलोमेटर की दुरी पर स्थित हैं। हालांकि कोलकाता से सीधे द्राइविंग करना बहतर है क्योंकि हवाई अड़ा में वेटिंग और बोर्डिंग के जन्छटों से मुक्त हैं। सिम्लीपाल नेशनल पाक कैसे पहुँचे। हवाई मार्ग से सिम्लीपाल के लिए सबसे निकटतम हवाई अड़ा भुवनेश्वर 270 किलोमेटर के दुरी पर स्थित हैं। और कोलकाता 240 किलोमेटर की दुरी पर स्थित हैं। हालांकि कोलकाता से सीधे द्राइविंग करना बहतर है क्योंकि हवाई अड़ा में वेटिंग और बोर्डिंग के जन्छटों से मुक्त हैं। रेल मार्ग सिम्लीपाल से सबसे निकटतम रेलवे स्टेशन बाला सोर हैं। जो दक्षिन पूर्वी सेक्टर पर चलने वाली प्रमुक ट्रेनों से सीधे जुड़ा हुआ है। सड़ाक मार्ग सिम्लीपाल नेशनल पाक तक पहुँचने के लिए सबसे सुलब बिंदू है भुवनेशवर जो 270 किलोमेटर दूर और कोलकाता 240 किलोमेटर दूर बाला सोर से 55 किलोमेटर दूर और पीठाबाता से केवल 16 किलोमेटर की दूरी पर है। सिमली पाल नेशनल पार्क के प्रवेश द्वार बारी पदा को मुख्य प्रवेश द्वार के रूप में भी माना जाता है, जो मयूर्भंज जिला का केंदर बिंदू भी है यह नेच शेह और पांच के जंक्षन पर स्थित है यहां से सिम्लीपाल नेशनल पार्क पहुंचने के लिए आसानी से टेक्सी या कैब मिल जाता है सिम्लीपाल में होटल, भारत में मंदिरों की भूमी कहे जाने वाले पुलीसा भव्य प्राकृतिक सुन्दर्ता से सम्रिधा है पुलीसा पर्यटन में कई जंगल लॉज और ग्यास्ट हाउस है जिन्हें भरपूर सेवाओं के साथ तैयार किया गया है जहां पर आप नेशनल पार्क की यात्रा के दोरान सहज तरीका से आश्रे ले सकते हैं